नमस्कार, मैं indu ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप एकदम खुश होंगे और अपना पूरा ध्यान रख रहे होंगे। आ रहे हैं गणपति बापा, तो ऐसे में किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, किस तरीके से मूर्ति आपको लाना चाहिए, कौन-कौन सी पॉइंट्स पे आपको ज़्यादा यहाँ पे ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप गणपति बापा नहीं लाते हैं तो रेगुलर अपने घर के पूजा स्थान के लिए आप गणपति बापा या और कोई मूर्ति भी लेना चाहते हैं तो किन बातों का आपको रेगुलर बेस पे ध्यान देना चाहिए, वो सारी जानकारी आज मैं आपको देने जा रही हूँ। तो अब मैं आपको वन बाय वन सारी पॉइंट्स यहाँ पे बताती चली जाऊँगी। तो सबसे पहला पॉइंट, जब आप गणपति बापा लेने जाते हैं तो आपको इस बात का ध्यान देना चाहिए कि उनकी जो सूंड होती है उनके लेफ़्ट साइड पे होनी चाहिए, यानी कि उनके, ठीक है, उल्टे साइड पे, लेफ़्ट साइड पे होनी चाहिए। सीधे साइड की अगर सूंड होती है तो उनकी जो पूजा होती है ऐसा माना जाता है कि वो अलग तरीके से होती है और वो घर में कई बार पॉसिबल नहीं हो पाती है। तो सबसे सिंपल गणपति बापा आपको लेने चाहिए। तो सेकेंडली, वो बैठे हुए होने चाहिए, खड़े हुए गणपति बापा आपको नहीं लेने चाहिए। तीसरी बात, वो हमेशा मुस्कुराते हुए लगने चाहिए, यानी कि आपको खुद को जब आप उनके चेहरा देखें ना तो आपको चेहरे से पता चले कि हाँ ये मुस्कुराते हुए गणपति बापा हैं। उनकी आंखें अगर पॉसिबल हो तो आपको सामने देखने वाली होनी चाहिए, यानी कि पॉसिबल हो तो वो नीचे ना देखें या साइड में ना देखें, ऐसी मूर्ति आप ढूंढें। सबसे पहले आप इनफैक्ट आपको यही देखना चाहिए, मैं तो कहूँगी कि क्या वो डायरेक्ट आपकी आंखों में देख रहे हैं, क्योंकि अगर आप इस तरीके की मूर्ति लाते हैं तो जब आप पूजा करते हैं ना तो आपको बहुत ही अच्छे से कनेक्शन आपका बन जाता है और बहुत ही अच्छे से आप प्रार्थना कर पाते हैं। और हमेशा मेरा हमेशा यही प्रायोरिटी रहा है, जब भी, भी गणपति बापा हम देखने जाते हैं मैं सबसे पहले उनकी आंखें देखती हूँ, सबसे पहले बस वही मैं देखती हूँ क्या आंखों से कनेक्ट कर पा रही हूँ, क्या वो मुझे देख रहे हैं। गणपति बापा के साथ में चूहा होना बहुत ही ज़रूरी है। इसी के साथ साथ उनके हाथ में मोदक होना भी ज़रूरी है। अगर उनके हाथ में मोदक नहीं है तो कोई बात नहीं, जब आप उनकी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, पूजा करेंगे तो अपने हाथ से रोज़ उनके हाथ में मोदक या लड्डू आप ज़रूर से रख देना जब तक आपके घर में वो है, चाहे वो डेढ़ दिन के हैं, चाहे तीन दिन के हैं, चाहे सात दिन के हैं या ग्यारह दिन के हैं, क्योंकि आप अपनी इच्छा अनुसार आप लेके आते होंगे तो उस हिसाब से आपको ये करना होता है। गणपति बापा को हमेशा पाट पे लेके आते हैं, एक बड़ी सी पाट होती है उस पे बिठा के गणपति बापा को लाया जाता है। और गणपति बापा को जब आप घर पे लेके आएँ तो उनको हमेशा चेहरा ढक के आप लेके आएँ। और जब उनका प्राण प्रतिष्ठा का टाइम हो उस वक्त उनका जो कपड़ा होता है वो आपको हटाना होता है। ऐसे में मलमल का कपड़ा आपको लेना चाहिए या कोई सुंदर सा एक चुनरी वाला कपड़ा आपको लेना चाहिए, मुँह ढक के आपको लेके आना चाहिए उनको घर में। जब आप गणपति बापा को लेके आते हैं तो उनकी जो पीठ है वो आपकी तरफ हो, यानी कि अगर आपने हाथ में यूँ पकड़ा हुआ है तो पीठ आपकी तरफ हो और चेहरा उनका सामने की तरफ हो। जब आप घर में भी एंटर करें तो चेहरा उनका घर की तरफ होना चाहिए। इसी प्रकार से जब गणपति बापा का विसर्जन भी होता है तो गणपति बापा का चेहरा बाहर की तरफ होना चाहिए। उसी तरीके से यानी कि जब आप उनको हाथ में ऐसे होल्ड करेंगे तो गणपति बापा की पीठ आपकी तरफ होगी और गणपति बापा का चेहरा बाहर की तरफ होगा। तो इस तरीके से विसर्जन भी उनका इसी तरीके से किया जाता है।
गणपति बापा के कान हमेशा बड़े होने चाहिए, ये बात का भी आपको ध्यान देना चाहिए। जब आप उनको घर में लेके आते हैं तो प्राण प्रतिष्ठा बहुत ही अच्छे से उनकी करनी चाहिए। बहुत लोग जनेऊ भी पहनाते हैं और सुपारी भी आगे रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। और जब गणपति बापा रखते हैं तो उनके आगे आपको एक छोटी सी गणपति बापा की मूर्ति भी रखनी जिसकी की पूजा की जाती है। जैसे हमने क्या किया हुआ है, परमानेंट एक पीतल की जो मूर्ति होती है ना गणपति बापा की लेके रखी है। तो जो हम गणपति बापा लेके आते हैं वो रहते हैं, उनके आगे वो छोटे से गणपति बापा रहते हैं। तो मेन हम जो पूजा होती है या स्नान कराना होता है वो उनको हम कराते हैं, क्योंकि मूर्ति को तो आप स्नान नहीं करा सकते क्योंकि वो मिट्टी की होती है, ठीक है। तो इस बात पे भी आपको ध्यान देना है कि छोटे से गणपति बापा भी आगे होने बहुत ही ज़रूरी है। तो जो बड़ी मूर्ति है उनका विसर्जन हो जाता है, लेकिन जो छोटी गणपति वो आपके पास ही रहेंगे और वापस दोबारा नेक्स्ट ईयर आप उनको बाहर निकाल सकते हैं या आप उनको अपने पूजा स्थान पे रख सकते हैं। तो ये आपकी इच्छा अनुसार है, आप कैसे भी कर सकते हैं। आजकल तो बहुत लोग क्या करते हैं कि मिट्टी के गणपति बापा लाते ही नहीं है, वो या तो चांदी के लेके रखते हैं या पीतल की रख के रखते हैं और उसको पैक करके रखते हैं पूरे साल, और फिर जब गणपति बापा आते तब उनको वो बाहर निकालते हैं, स्नान कराते हैं, प्राण प्रतिष्ठा करते हैं और जब नॉर्मल जैसे विसर्जन होता है वैसे वो घर में विसर्जन करते हैं, दोबारा से उनको पैक करके रख देते हैं। ऐसे काफ़ी लोग आजकल करने लगे हैं। और ये सबसे बेस्ट है कि जब आप मूर्ति लेने जाएं कि उसमें इको फ्रेंडली लेके आए। वैसे तो यहाँ पे न्यूज़ अभी मिल चुकी है कि नेक्स्ट ईयर से अभी सभी को इको फ्रेंडली जो है मूर्ति वो मिलेगी और पीओपी अब बंद हो जाएगा। पीओपी वैसे भी यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है, इससे पानी भी गंदा होता है और बहुत ज़्यादा इससे पोल्यूशन होता है, वो बिल्कुल भी किसी के लिए भी अच्छा नहीं है। तो जितना हो सके इको फ्रेंडली आप यूज़ करें और नेक्स्ट ईयर से तो वैसे भी वो कंपलसरी होने ही वाला है। गणपति बापा जब आप घर पे लेके आते हैं तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए कि कभी भी उनको अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। रात के समय पे ख़ास तौर पे उनके आसपास किसी का होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वो हमारे मेहमान हैं, हमारे घर में आए हैं और मेहमान को कभी भी अकेला नहीं छोड़ते हैं। और हमेशा उनके पास में 24 घंटे मंत्र एक चलना चाहिए। हल्का सा गणपति बापा की आरती या गणपति बापा के कोई भी मंत्र वो हमेशा साइड में कम आवाज़ पे चलते ही रहने चाहिए, मतलब बिल्कुल ऐसा सन्नाटा नहीं होना चाहिए। दो टाइम की आरती भी आपको करनी चाहिए। साथ ही साथ भोग अगर आप गणपति बापा को लगाते हैं तो वो बहुत ही बेस्ट होता है, यानी कि जो भी आपके घर में खाना बनता है उसका भोग आपको ज़रूर लगाना चाहिए। देखिए सबका इच्छा अनुसार होता है, लेकिन सात्विक अगर भोजन फॉलो करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। हमारे घर में ख़ास तौर पे प्याज लहसुन का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं होता जब गणपति बापा आते हैं, और हम सभी को फिर वैसे ही उसी तरीके का हम खाना खिलाते हैं। अच्छा, एक और चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान देना चाहिए कि गणपति बापा के आगे अखंड दिया ज़रूर से जलना चाहिए। सबसे मेन बात, आपको ये बात का भी ध्यान देना चाहिए कि जितना सिंपल गणपति बापा होंगे उतना ज़्यादा अच्छा, उतना आसानी से आप इजीली आरती कर पाएंगे। देखिए बहुत लोग इसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करते हैं और ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। बाकी हम एकदम फ्लेक्सिबिलिटी से करते हैं। हम ऐसे कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल को ऐसे फॉलो नहीं करते हैं, वहम बिल्कुल भी नहीं करते। हम ये सोचते हैं कि गणपति बापा हमारे देवता हैं, हमारे मेहमान हैं, बस हमें इन्हें, इनकी प्यार से हमें सेवा करनी है, इनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है और जो भी हमारे घर में मेहमान आते हैं हमें उनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। ध्यान देना है कि कोई भी हमसे नाराज़ होकर न जाए, जो भी हमारे घर में आए वो खुशी खुशी से जाए, बस इस बातों का हम बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। तो गणपति बापा को जब आप लेके आते हैं तो घर का माहौल बहुत ही अच्छा रहना चाहिए। ये नहीं कि घर में झगड़े हो रहे हैं, बिना वजह ही आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं। अगर कोई कर भी रहा है तो कोई बात नहीं, आप शांत हो जाए, बाद में उस बात को आप प्यार से उनको समझा सकते हैं, क्योंकि घर में क्लेश होगा तो घर की एनर्जी भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो जितना हो सके घर का माहौल बहुत ही अच्छा होना चाहिए। और हाँ, गणपति बापा को लाने से पहले घर का शुद्धिकरण होना बहुत ही ज़रूरी है, यानी कि आपके घर की साफ़ सफाई हो जानी चाहिए। गणपति बापा को लाने से पहले आपके घर में जो पोछा लगता है उस पोछे के पानी में थोड़ा सा नमक डाल दें, नींबू डाल दें, इसी के साथ साथ थोड़ा गुलाब जल, गंगा जल, गौमूत्र भी थोड़ा सा डाल सकते हो तो डाल दीजिए। ये पानी से अगर पोछा लगता है और थोड़ा थोड़ा पानी इसका घर में भी आप स्प्रे कर देते हैं तो इससे आपके घर का शुद्धिकरण हो जाएगा। तो शुद्धिकरण करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको इस बात का भी ध्यान देना चाहिए कि गणपति बापा जब आप लेके आते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल आप लेके आए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि देखिए अगर आप सिद्धि विनायक के जैसा रूप में लेके आएंगे जो कि ऑरेंज कलर के होते हैं तो उसी तरीके की आपको वहाँ पे फिर पूजा करनी पड़ेगी। अगर आप लाल बाग के राजा जैसा रूप उनका लेके आएंगे, छोटा रूप मिनिएचर जिसको बोलते हैं, तो फिर वैसे ही आपको उनकी पूजा करनी पड़ेगी। तो जैसा आप रूप लेके आएंगे वैसी आपको पूजा करनी पड़ेगी। और अकेले ही गणपति बापा को लाना होता है चूहे के साथ। अगर आप उसमें शिव और पार्वती माता को भी लेके आते हैं तो फिर उनकी अलग तरीके की पूजा होती है। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है। और ख़ास तौर पे उसमें कुछ भी हिंसक नहीं होना चाहिए, जैसे कि कोई राक्षस है आसपास में या कोई राक्षस नीचे है और उनके ऊपर उन्होंने पैर रखा हुआ है, इस तरीके का नहीं। बहुत बार गणपति बापा आपको कृष्णा रूप में भी दिखेंगे तो कृष्णा रूप वाला भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि फिर उस तरीके की पूजा आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि उसमें दो भगवान आ गए, गणपति बापा भी आ गए, कृष्ण भगवान भी आ गए। तो आप गणपति बापा की तो आप पूजा कर रहे हैं, फिर आपको कृष्ण भगवान की पूजा करनी होगी, तो ऐसा नहीं करना। सिंपल से जो बैठे हुए गणपति बापा होते हैं ना वो आप लेके आए, और जिसकी जैसे कि मैंने बताया लेफ्ट साइड पे सूंड हो, बस इस तरीके का आप लेके आए। तो उनकी अगर आप पूजा नॉर्मली जैसे आप करते हैं ना उसी तरीके से आप साधारण तरीके से खुद ही पूजा आप कर सकते हैं। अच्छा, बहुत लोगों को ये भी डर लगता है, जैसे कई साल तक मुझे भी ऐसा लगता था कि मुझे हिम्मत नहीं होती थी। मैं फ्रैंकली आपको बता रही हूँ ऑनेस्टली, क्योंकि आप मेरे परिवार हैं। हालांकि मेरे बहुत सालों से इच्छा थी कि गणपति बापा को हम घर पे लेके आएँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता था पता नहीं मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, पूजा विधि तो आती है, क्या मैं ये मैनेज कर पाऊँगी, फिर मुझे पंडित जी को बुलाना पड़ेगा, क्या ये सब मैनेज हो पाएगा।
फिर आखिर हिम्मत की और लेके आए और, और अब ये चौथा साल है और हम आराम से कर रहे हैं। हम अपनी फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से उनकी पूजा करते हैं और उसी के जितना हो सके हम फॉलो करते हैं। बाकी ऐसा हम ये नहीं सोचते कि अरे ये हमसे हो गई गलती तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, यानी कि वहम नहीं करते, बस हम प्यार से करते हैं और हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि गणपति बापा हमारे घर में आए, हमारे घर के जो एनर्जी है ऐसा लगता है कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी। और इतने सारे मेहमान आते हैं घर में तो बहुत ही अच्छा लगता है। वो कहते हैं ना कि अतिथि देवो भव, यानी कि अतिथि जो है वो भगवान समान है, तो इससे बेटर और मौका क्या हो सकता है। तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, सब फैमिली मेम्बर्स सब फ्रेंड्स मिलने आते हैं और हम उनको अपने हाथ से प्रसाद देते हैं, वो गणपति बापा का दर्शन करते, तो इससे घर के भी वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। और जब वो जाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा सूना सूना लगता है, सच में वाकई में जब उनकी जब विसर्जन होता है ना तो वो बहुत ज़्यादा मन में फील होता है। तो बस ये छोटी-छोटी बातें थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। जितना हो सके आप इन पॉइंट्स का ध्यान दें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो कोई बात नहीं। बाकी वहम करने वाली इसमें कोई भी बात नहीं है, घबराना आपको बिल्कुल भी नहीं है। भगवान कभी भी किसी का बुरा नहीं करते, सिर्फ अपने कर्म सही रखें, बस उसी से किसी का बुरा होता है, कर्मों के हिसाब से ही बुरा होता है, बाकी ऐसे बुरा नहीं होता है। गणपति बापा के आपको वीडियोस अब रेगुलर मिलेंगे, जैसे कि पहले दिन पे कौन सा उपाय करना चाहिए वो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा, लेकिन जो बाकी सेकेंड डे थर्ड डे पे कौन से उपाय करने चाहिए वो मैं शॉर्ट्स की तरह रिलीज़ करूंगी, यानी कि एक एक मिनट के वो उपाय होंगे। तो जो आइकिया शॉर्ट्स है, अगर आपने वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहाँ पे मैं रेगुलर बेस पे डेली शॉर्ट्स रिलीज़ करती हूँ, यानी कि एक मिनट के उपाय आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो वहाँ पे भी आप सारे जो भी है रेमेडीज़ आप जाके देख सकते हैं और रेगुलर बेस पे फॉलो कीजिएगा तो ज़रूर आपको वो उपाय मिल जाएंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आज का वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और हाँ, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। It's completely free of charge. नीचे जो रेड कलर का बटन है ना, वहाँ पे आपको प्रेस करना है। साथ ही साथ आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। हम मिलेंगे अगले एपिसोड में अगली नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। Wish you all the best. ईश्वर करे कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। नमस्कार। गणपति बाप्पा मोरया।